नमस्कार दोस्तों, RK MAHI MATHEMATICS CLASSES में आप लोग का स्वागत है। आज फिर से हम मॉडल सेट चार लेकर आए हैं जो हिंदी का लेकर आए हैं। दोस्तों इससे पहले आपको पूरे वीडियो को देखने के लिए आप प्लेलिस्ट में जाइए, इसका प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहाँ पर आपका साइंस, संस्कृत और सोशल साइंस का भी आपको देखने को मिलेगा। इंटरनेट पर जारी जो भी मॉडल पेपर है वहाँ पर आपको उपस्थित होगा दोस्तों, ठीक है। तो आपको कह दें से यहाँ पर जो है बोर्ड की परीक्षा के लिए काफ़ी यहाँ से आपको अच्छा सहयोग मिलने वाला है दोस्तों। और जैसे जैसे परीक्षा के नज़दीक हम लोग जाएंगे वैसे वैसे आप लोग का जो है vvi question आप लोग के लिए लाते रहेंगे। इसलिए पहली बार आप लोग चैनल पर बने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए, ठीक है दोस्तों। तो चलिए हम लोग सेट नंबर चार की ओर चलते हैं। यहाँ पर देख पा रहे हैं सेट नंबर चार है जो हिंदी का मॉडल पेपर है, यहाँ पर हिंदी भी आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर एक में चलते हैं। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं क्या लिखा हुआ है। चलिए यहाँ पर क्या है, आधुनिक सभ्य समाज श्रम विभाजन को किस लिए आवश्यक माना गया है। तो आधुनिक सभ्य समाज श्रम विभाजन को किस लिए आवश्यक माना गया है, तो यहाँ पर हम बता दें एक का यहाँ पर ए नंबर आपका राइट आंसर है, कार्य कुशलता के लिए माना गया है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए आगे हम लोग देखते हैं। यहाँ पर ध्यान दिया जाए, श्रम विभाजन जाति प्रथा निर्बंध किसके द्वारा लिखी गई है, तो श्रम विभाजन जाति प्रथा जो है भीमराव के द्वारा लिखा गया है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर सही है, ठीक है दोस्तों। चलिए बहुत अच्छा प्रश्न यहाँ पर देखने को मिल रहा है आपको। बीस के दांत कहानी में मोटर कार किसकी थी, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, बीस के दांत कहानी में मोटर कार किसकी थी, तो आपको मालूम है तो ठीक है, आप लोग डायरेक्ट आंसर मारिए, और न मालूम है तो देख लीजिए यहाँ पर सेन साहब की थी, ठीक है। ध्यान दीजिए यहाँ पर सेन साहब की कितनी लड़कियाँ थी, तो सेन साहब की कितनी लड़कियाँ थी, तो सेन साहब की पांच लड़कियाँ थी, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में। क्वेश्चन नंबर फाइव मेरा क्या कहता है, द कास्ट ऑफ इंडिया किसके द्वारा लिखा गया है, तो द कास्ट ऑफ इंडिया जो है किसके द्वारा लिखा गया है, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर यहाँ पर बी आपका राइट आंसर सही है, भीमराव अंबेडकर के द्वारा लिखा गया है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, विश्वविख्यात विद्वान मैक्स मूलर का जन्म कहाँ हुआ था, विश्वविख्यात मैक्स मूलर का जन्म कहाँ हुआ था, तो छः का आपको बता दें, क्वेश्चन नंबर छः का आपका आंसर है यहाँ पर जर्मन में हुआ था, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। चलिए बहुत अच्छा प्रश्न आ गया फिर से आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, मैक्स मूलर ने स्वर विद्या संपदा और प्राकृतिक सौंदर्य के पूरी पूर्ण देश कहा गया है, किसको कहा गया है, तो यहाँ पर ध्यान दिया जाए क्वेश्चन नंबर सात का आपका आंसर नंबर है डी नंबर है, भारत को ही कहा गया है, जो यहाँ पर हर तरह से संपन्न है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पर देखा जाए।
अनामदास का पोथा उपन्यास किस लेखक की कृति है? अनामदास का पोथा उपन्यास किस लेखक की कृति है? तो क्वेश्चन नंबर आठ का आपका ए नंबर राइट आंसर सही है, हजारी प्रसाद द्विवेदी का है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे हम लोग देखते हैं। यहाँ पर देखा जाए क्वेश्चन नंबर नाइन, यहाँ पर देखा जाए हजारी प्रसाद द्विवेदी ने निर्जल अपराधी किसे कहा है? तो यहाँ पर नाइन नंबर का answer right answer C number है, नाखून को कहा गया है। चलिए इन्हें देखिए, यहाँ पर हिंदी के आदि कवि सरहपा की कृति है। तो हिंदी के आदि कवि सरहपा की कृति है। तो दस का आपका राइट आंसर ए नंबर है, दोहा कोसी गीत है। क्या है? दोहा कोसी गीत है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। प्राचीन भारत के महान वैज्ञानिक किसकी रचना है? प्राचीन भारत के महान वैज्ञानिक किसकी रचना है? तो ग्यारह के आपका बी नंबर राइट आंसर है, गुणाकर मूल्य का है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे हम लोग देखते हैं। यहाँ पर ध्यान दिया जाए बारह नंबर क्या कहता है, लेखक अमरकांत का जन्म कहाँ हुआ था? लेखक अमरकांत का जन्म कहाँ हुआ था? बारह का राइट आंसर ए नंबर है, जुलाई 1925 में हुआ था। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे हम लोग देखते हैं। बहादुर कहाँ का रहने वाला था? बहादुर कहाँ का रहने वाला था? तो तेरह के आपका ऑप्शन नंबर डी है, नेपाल के रहने वाले थे। ठीक है, चलिए आगे हम लोग देखते हैं। चलिए आगे हम लोग देखते हैं यहाँ पर क्या दिया हुआ है। साहित्य मनुष्य के संपूर्ण जीवन में संबंध में यह पंक्ति किस पाठ से उद्धृत है? तो यहाँ पर बता दें यह पंक्ति किस पाठ से उद्धृत है। तो चौदह का आपका राइट आंसर डी नंबर है, बहादुर से है। ठीक है, चलिए आगे हम लोग देखते हैं। साहित्य की परंपरा का पूर्ण ज्ञान किस व्यवस्था में संभव है? तो साहित्य की परंपरा का पूर्ण ज्ञान किस व्यवस्था से संभव है? तो पंद्रह का आपका राइट आंसर बता दें दोस्तों, पंद्रह का सी नंबर राइट आंसर है, समाजवादी व्यवस्था होता है दोस्तों। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। सोलह क्या कहता है, यहाँ जीत जीत मैं निरखत हूँ पाठ के लेखक कौन है? जीत जीत मैं निरखत हूँ पाठ के लेखक कौन है? तो आपको बता दें कौन सा पाठ के लेखक है। तो यहाँ पर ए नंबर आपका राइट आंसर सही है, बिरजू महाराज है। ठीक है, चलिए आगे हम लोग देखते हैं। बिरजू महाराज किस किस घराने से है? तो बिरजू महाराज किस घराने से है? तो सत्रह का आपका राइट आंसर बता दे दोस्तों क्या होगा, यहाँ पर डी नंबर ऑप्शन होगा, लखनऊ के थे। ठीक है, यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न क्या कहता है, अठारह नंबर, ला शत्रु, यहाँ पर ला शत्रु कहाँ है? तो ला शत्रु कहाँ है आपको बता दें, ला शत्रु आपको मिलेगा अठारह का आपका आंसर होगा सी नंबर, फ्रांस में है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर देखिए मछली कहानी किस संकलन से ली गई है? मछली कहानी किस संकलन से ली गई है? तो उन्नीस के आपका ऑप्शन नंबर सी है, महाविद्यालय से ली गई है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे हम लोग देखते हैं।
यहाँ पर ध्यान दिया जाए, झोले में कितनी मछलियाँ थी? झोले में कितनी मछलियाँ थी? तो झोले में तीन मछलियाँ थी। Option number A right answer है। चलिए आगे देखते हैं। नौबत खाने में इबादत है, नौबत खाने में इबादत है। इक्कीस का आपका राइट आंसर जो हो जाता है डी नंबर है, व्यक्ति चित्र है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। आगे आपको क्या दिया हुआ है, जीवन के आरंभिक दिनों में बिस्मिल्लाह खां को संगीत के प्रति आकर्षित कैसे हुए? तो संगीत के प्रति वो आकर्षित कैसे हुए? बाईस का आपका right answer D number option है। यहाँ पर बता दे। अगला प्रश्न क्या कहता है, मेरे धर्म में कैमूद खान का धर्म नहीं है, किसका कथन है? तो यहाँ पर बता दे तेईस का आपका राइट आंसर दोस्तों यहाँ पर हो जा रहा है, तेईस का राइट आंसर बी है, यहाँ पर महात्मा गांधी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे देखते हैं। गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? तो यहाँ पर टैगोर ने, option number C right answer है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। यहाँ पर कह रहा है दक्षिण अफ्रीका से गांधी जी भारत कब लौटे? दक्षिण अफ्रीका से महात्मा गांधी भारत कब लौटे? तो आपको बता दें बी नंबर राइट आंसर है उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में होगा। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। गायक का संधि विच्छेद है, गायक का संधि विच्छेद आपको बता दें गौ जोर अक होता है। ऑप्शन नंबर आपका सी राइट आंसर है। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। साक्षर का संधि विच्छेद क्या होगा? तो सत्ताईस का आपका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, सौ जोर अक्षर होगा। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। अनुज शब्द का उपसर्ग कौन होगा? अनुज शब्द का उपसर्ग आपको बता दें ऑप्शन नंबर डी होगा आपका, अनु होगा। चलिए आगे का प्रश्न देखते हैं उनतीस का। क्वेश्चन नंबर उनतीस क्या कर रहा है, प का उच्चारण स्थान है, प का उच्चारण स्थान क्या होगा? तो यहाँ पर ओठ होगा। चलिए आगे देखते हैं। संज्ञा के भेद नहीं है, तो संज्ञा के भेद नहीं है, तीस का आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, संबंधवाचक होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे देखते हैं। चलिए आगे यहाँ पर है बुढ़ापा शब्द कौन संज्ञा है? बुढ़ापा शब्द कौन संज्ञा है? इकतीस का आपका राइट आंसर बता दे दोस्तों, यहाँ पर डी होगा, भाववाचक संज्ञा है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। मय शब्द कौन संज्ञा है? मय शब्द कौन संज्ञा है? बत्तीस का आपका बी नंबर राइट आंसर है, व्यक्तिवाचक संज्ञा है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, यहाँ पर देखा जाए, चलिए बहुत अच्छी बात है। अपराध शब्द कौन लिंग है? अपराध शब्द कौन लिंग है? तो तैंतीस का ए नंबर है, पुल्लिंग होगा। श्याम शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? श्याम शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी नंबर होगा, श्यामा होगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस।
क्वेश्चन नंबर पैंतीस क्या कहता है, निम्नलिखित में सर्वनाम है, निम्नलिखित में सर्वनाम है, तो पैंतीस का आपका ए नंबर राइट आंसर होगा, वह होगा सर्वनाम के कितने भेद होते हैं, सर्वनाम के कितने भेद होते हैं, तो यहाँ पर बता दें सर्वनाम के छः भेद होते हैं। बी नंबर आपका राइट आंसर है। चलिए बहुत अच्छा प्रश्न आया फिर से। यहाँ पर यह कलम किसकी है, किस विशेषण का उदाहरण है, तो यहाँ पर सैंतीस का आपका राइट आंसर आपका बी नंबर हो जाएगा, सर्वनामिक होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे देखते हैं। सबधन किस विशेषण का उदाहरण है, सबधन किस विशेषण का उदाहरण है, तो अड़तीस का आपका राइट आंसर ए हो जाएगा, परिमा परिमाण बोधक होगा। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। उनचालीस का आपका कौन सा आंसर होगा, रात को पहरा देने वाला आज घर चला गया किस प्रबंध का उदाहरण है, तो उनचालीस का आपका राइट आंसर जो हो जाएगा ए नंबर हो गया, संज्ञा प्रबंध का है। चलिए आगे देखते हैं। य र ल व क्या है, य र ल व क्या है, तो आपका बी नंबर राइट आंसर है, अंतस्थ व्यंजन है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं इकतालीस नंबर, इकतालीस नंबर क्या कहता है, यहाँ पर देखा जाए इकतालीस नंबर आपका प्रश्न है, जटा मुकुट तन भस्म लगाई वसन छोड़ी तन नगन भय किस कविता का पंक्ति है, तो इकतालीस का आपका राइट आंसर सी है, राम नाम बिना, राम नाम बिनु बिरथे जगत जन्नाम। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। चलिए बहुत अच्छा प्रश्न है आप लोगों का। यहाँ पर है जपूजी किसकी रचना है, जपूजी किसकी रचना है, तो बयालीस का आपका राइट आंसर हो जाएगा, बयालीस का राइट आंसर डी होगा, प्रेमधन की है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। रसखान की रचना प्रेम वाटिका किस प्रकार की रचना है, तो तैंतालीस का आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी नंबर, प्रेम निरूपण संबंधी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे हम लोग देखते हैं। चलिए बहुत अच्छा प्रश्न है, रीति मुक्त काव्यधारा के सिरमौर कवि है, तो यहाँ चौवालीस का आपका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, धनानंद हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। धनानंद किस मुगल बादशाह के यहाँ मीर मुंशी का काम करते थे, तो यहाँ पर बता दें आपको पैंतालीस का आपका राइट आंसर सी हो जाएगा, मोहम्मद शाह रंगीले ने। ठीक है, चलिए आप लोग वीडियो पर बने रहें, फिर हम लोग आगे। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे हम लोग देखते हैं। रसिका समाज की स्थापना किसने की, तो रसिका समाज की स्थापना आपको बता दें ऑप्शन नंबर बी नंबर है, बद्री नारायण चौधरी प्रेमधन ने की। चलिए वाणी किसकी रचना है, तो वाणी किसकी रचना है आपको बता दें सैंतालीस का आपका सी नंबर राइट आंसर है, सुमित्रानंद पंत की रचना है। किसकी है, सुमित्रानंद पंत की रचना है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कब हुआ था, तो रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कब हुआ था? अड़तालीस का आपका राइट आंसर जो है डी नंबर है, यहाँ पर तेईस सितंबर 1908 का है। अगला देखते हैं, बूढ़ा चौ बूढ़ा चौकीदार वृक्ष कहाँ मिलता था? तो बूढ़ा चौकीदार वृक्ष कहाँ मिलता था? उनचास का आपका राइट आंसर आपको बता दे दोस्तों, उनचास का राइट आंसर आपका बी नंबर है, घर के दरवाजे पर। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे हम लोग देखते हैं। यहाँ पर देखा जाए, यहाँ पर तुर्की के महाकवि नाजिम हिकमत की कविताओं के अनुवाद वीरेंद्र डंगवाला किस रूप में किया? तो बता दें वीरेंद्र डंगवाला किस रूप में किए हैं, तो ऑप्शन नंबर आपका सी है, पहल पुस्तका का है। चलिए आगे देखते हैं, हमारी नींद कविता किसका जीवन क्रम पूरा हुआ? तो यहाँ पर बता दें इक्यावन का आपका राइट आंसर है डी नंबर है, मक्खी का हुआ। ठीक है, चलिए आगे बावन नंबर देखते हैं। बावन नंबर आपका प्रश्न क्या कहता है, मानव का रचना हुआ सूरज, मानव का रचना हुआ सूरज। तो बावन का आपका राइट आंसर बता दे क्या होगा, यहाँ पर बी नंबर इसका राइट आंसर है, हिरोशिमा है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, तार समस्तक का संपादन किसने किया? तो तिरपन का आपका राइट आंसर ए है, अज्ञेय ने किया। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, चौवन नंबर आपका प्रश्न क्या करता है, वनलता सेन की कवि है, वनलता सेन की कवि है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जीवन नंदा दास होगा। ठीक है, चलिए आगे हम लोग देखते हैं, रेनर मारिया रिले के द्वारा रचित कविता है, रेनर मारिया रिले के द्वारा रचित कविता है। तो पचपन का आपका राइट आंसर जो हो जाएगा, पचपन का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। यहाँ पर देखा जाए क्या होगा, मेरे बिना तुम प्रभु। चलिए छप्पन नंबर प्रश्न क्या कहता है, यहाँ पर देखा जाए, सृष्टि का विकास कथा का प्रथम अक्षर क्या है? तो यहाँ पर आपका छप्पन का आपका राइट आंसर जो हो जाता है डी नंबर आपका राइट आंसर है, विफलता पर छलके आंसू। क्या होगा, विफलता पर छलके आंसू होगा। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, कवयित्री के अनुसार क्या घड़े सा लुढ़क जाता है? तो कवयित्री के अनुसार क्या घड़े से लुढ़क जाता है? संतावन का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है, यहाँ पर डी नंबर होगा, संतावन का घ होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे हम लोग देखते हैं। आगे यहाँ पर है हरि हरिरस से कवि का क्या अभिप्राय है? हरिरस से कवि का क्या अभिप्राय है? अंठावन के आपका बी नंबर राइट आंसर है, राम नाम का जप है। चलिए अगला देखते हैं, संप्रदाय मुक्ति कृष्ण भक्ति कवि थे, तो यहाँ पर उनसठ का आपका राइट आंसर ए है, रसखान का है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे देखते हैं साठ में, साठ नंबर क्या कहता है, सुमित्रानंद पंत रचित कविता भारत माता किस काव्य के संग्रह संकलित है? तो किस काव्य के संग्रह संकलित है? तो साठ का आपका राइट आंसर बी है, ग्राम्य है, ठीक है। कपूर शब्द है तो कपूर शब्द कौन सा होगा? आपका ऑप्शन नंबर सी होगा, तत्सम शब्द है कपूर, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, डाल पर चिड़िया गाती है यह किस कारक का उदाहरण है? तो डाल पर चिड़िया गाती है किस कारक का उदाहरण है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है, अधिकरण का उदाहरण है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, पुष्प शब्द है तो पुष्प शब्द कौन सा होगा? तो यहाँ पर ए होगा, तत्सम होगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। चलिए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न क्या दिया हुआ है, यहाँ पर कह रहा है ऐसे शब्द जो यौगिक तो होते हैं पर अर्थ के विचार से अपने सामान्य अर्थ को छोड़ किसी परंपरा के विशेष अर्थ का परिचायक कहलाते हैं, वह क्या कहलाते हैं? तो चौंसठ का आपका राइट आंसर जो है सी नंबर राइट आंसर है, योगरूढ़ होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, सजीव शब्द का विलोम होगा, तो सजीव शब्द का आपका विलोम कौन सा होगा? यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है, निर्जीव होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं छियासठ में, छियासठ क्या कहता है आपका, शुल्पपानी शब्द कौन सा समास है? शुल्प पानी शब्द कौन सा समास है? तो छियासठ का आपका राइट आंसर हो जाता है सी हो जाएगा, यहाँ पर बहुव्रीहि समास है। आगे देखते हैं, सभापति कौन सा समास है? तो सभापति कौन सा समास है? सड़सठ का आपका राइट आंसर हो जाएगा, सड़सठ का राइट आंसर कौन होगा? तो सी होगा, यहाँ पर क्या होगा? तत्पुरुष होगा, ठीक है। शिव के उपासक के लिए एक शब्द है, तो शिव के उपासक के लिए एक शब्द कौन सा होगा? तो यहाँ पर राइट आंसर बी होगा, शैव होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, घी के लिए दिया जलाना मुहावरे का अर्थ है, तो घी के लिए दिया जलाना मुहावरे का क्या अर्थ होगा? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर राइट आंसर होगा। वो सी नंबर कौन सा है? यहाँ पर देखा जाए, यहाँ पर अप्रत्याशित लाभ पर प्रसन्न होना, ठीक है। आगे देखते हैं, आकाश शब्द का पर्यायवाचक शब्द क्या होगा? तो आकाश शब्द का पर्यायवाचक शब्द आपका नभ होगा, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर डी आंसर है। चलिए एक आंख से देखना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो एक आंख से देखना मुहावरे का अर्थ होता है, डी नंबर राइट आंसर है, बराबर मानना, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, बहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, यहाँ पर देखा जाए निम्न में शुद्ध शब्द है, तो निम्न में शुद्ध शब्द कौन है? तो यहाँ पर सी नंबर है, अधि अनधिकार है। चलिए आगे देखते हैं, जो छात्र परिश्रम करके उन्हें सफलता अवश्य मिलेगी रचना की दृष्टि से किस प्रकार का काव्य है? तो तिहत्तर का आपका राइट आंसर जो है बी नंबर राइट आंसर है, मिश्र वाक्य है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित वाक्यों में कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो यहाँ पर ध्यान दिया जाए, चौहत्तर का आपका राइट आंसर कौन होगा? निम्नलिखित वाक्यों में कौन सा वाक्य शुद्ध है? चौहत्तर का आपका बी नंबर राइट आंसर है, यह काम जल्दी करना, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं कौन सा शब्द बहुवचन होगा। तो यहाँ पर पचहत्तर का आपका बी नंबर राइट आंसर है, प्राण होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, आगे क्या कह रहा है, श्रीनिवास किस भाषा के साहित्यकार है? तो श्रीनिवास किस भाषा के साहित्यकार है? ऑप्शन नंबर आपका डी नंबर होगा, कन्नड़ भाषा का। चलिए आगे देखते हैं, क्यों री रक्षा इस छोटे से बच्चे को क्यों पीट रही है, किसने कहा? तो यहाँ सतहत्तर का आपका राइट आंसर हम बता दें दोस्तों, ए नंबर होगा, मगमा ने कहा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, अच्युत किसका बेटा था? तो यहाँ पर बता दें अठहत्तर का आपका राइट आंसर जो है ए नंबर है, लक्ष्मी का बेटा था, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं उनासी को, क्या कर रहा है, सात कोड़ी होता है का जन्म कब हुआ है? तो सात कोड़ी होता का जन्म कब हुआ है? तो यहाँ पर बताते ऑप्शन नंबर आपका सी राइट आंसर है, उन्नीस सौ उनतीस में हुआ। अगला प्रश्न है, माँ के दोनों पुत्र पढ़ लिख कर कहाँ काम में लगे हुए थे? तो माँ के दोनों पुत्र पढ़ लिख कर कहाँ लगे हुए थे? तो अस्सी का आपका राइट आंसर डी है, शहर में लगे हुए थे। चलिए अगला हम देखते हैं इक्यासी नंबर, यहाँ पर देखा है मंगू कितने वर्ष की थी? तो मंगू बता दे कितने वर्ष की थी। इक्यासी का आपका राइट आंसर ए आंसर है, बारह वर्ष की थी। अगला प्रश्न क्या कहता है, मदुरै पंडित लोगों की दूसरी राजधानी है, यह कहाँ लिखा है? तो यहाँ पर बता दें बिरासी का आपका बी नंबर राइट आंसर है, कार्डवेल के तुलनात्मक व्याकरण में, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। चलिए अगला प्रश्न मेरा क्या कहता है, वलील अलमाल की बेटा बेटी का नाम है। तो तिरासी का आपका राइट आंसर जो है दोस्तों सी नंबर होगा, पपाती होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, मदुरै स्थित बड़े अस्पताल के हेड नर्स का नाम क्या था? तो यहाँ पर चौरासी का आपका डी नंबर राइट आंसर है, मिरांड था। चलिए आगे देखते हैं, धरती कब तक घूमेगी शीर्षक कहानी के रचनाकार है। तो धरती कब तक घूमेगी शीर्षक कहानी के रचनाकार कौन है? पचासी का आपका राइट आंसर बी है, संवरदाई होगा। चलिए आगे हम लोग देखते हैं छियासी को। छियासी क्या कहता है, तीन बेटे की माँ है। तो छियासी कह रहा है तीन बेटे की माँ है, यहाँ पर इसकी आंसर क्या होगी? तो चलिए ए नंबर इसका आंसर होगा, सीता होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, धरती कब तक घूमेगी शीर्षक पाठ में सवाल किस चीज़ का है? तो यहाँ सतासी का आपका राइट आंसर हो जाता है, यहाँ पर सतासी का आपका सी नंबर राइट आंसर होता है, रोटी का है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, ढहते विश्वास कहानी में किस राज्य को बाढ़ एवं सुखान का प्रभाव दिखाया गया है? तो अट्ठासी का आपका राइट आंसर जो होगा दोस्तों आपको बता दें कौन सा होगा। अट्ठासी का आपका राइट आंसर जो है ए नंबर होगा, उड़ीसा होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। सीता क्या देखकर रुआसी हो गई? सीता क्या देखकर रुआसी हो गई? तो आपका ऑप्शन नंबर ए है सफ़ेद ओढ़ना, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। नब्बे क्या कहता है आपका, अस्पताल से बाहर निकलकर वलील अमला किस रंग की साइकिल रिक्शा पर सवार हुई? तो यहाँ पर नब्बे का राइट आंसर जो है आपको है सी नंबर, पीले रंग की, ठीक है। राम खाता होगा किस काल का उदाहरण है? तो राम खाता होगा किस काल का उदाहरण है? तो यहाँ पर वर्तमान काल का है, सी नंबर राइट आंसर है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। बानवे में कह रहा है उसने कहा था लेकिन नहीं आया, कौन सा वाक्य है? उसने कहा था लेकिन नहीं आया, कौन सा वाक्य है? तो संयुक्त वाक्य है। यहाँ पर निम्नलिखित में शुद्ध शब्द कौन सा है? तो तिरानवे का आपका राइट आंसर आपका सी है, हिंदुस्तान है। चलिए आगे देखते हैं। त्यागी शब्द में प्रत्यय है, तो त्यागी शब्द में प्रत्यय कौन सा है? ई प्रत्यय है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। यहाँ पर दिया जा रहा है संधि के कितने भेद होते हैं? तो संधि के आपको बता दें यहाँ पर ऑप्शन नंबर या पंचानवे का ऑप्शन नंबर आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तीन था, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अज्ञेय का पूरा नाम क्या है? छियानवे का आपका राइट आंसर डी है, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्य अज्ञेय नाम है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं संतानवे में। चलिए संतानवे क्या कहता है आपका, पिकासो की व्याख्या कृति का नाम क्या है? तो संतानवे का आपका राइट आंसर सी है। यहाँ पर मदामोजेल द अन्योन है, कविता नहीं है। अंठानवे क्या कर रहा है? सी नंबर एक्शन है, नौ नौबत खान के इबादत। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। निन्यानवे क्या कहता है, इंद्रियों को जीतने वाला जीतने वाले के लिए शब्द क्या है? तो यहाँ पर बता दें इसका आंसर राइट आंसर कौन सा होगा? सी नंबर राइट आंसर होगा, जितेंद्रिया होगा। चलिए आगे देखते हैं। गुड गुदली का लाल मुहावरे का अर्थ है, तो गुदली का लाल मुहावरे का अर्थ क्या है? Option number B right answer है, गरीबों के घर में गुना गुणवान का उत्पादन होना, गरीबों के घर में गुणवान का उत्पादन होना। तो दोस्तों आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के पास शेयर कीजिए ताकि अपने भी भला हो और दूसरे को भी भला हो, ठीक है दोस्तों। तो इतना ही कहकर इतना ही पर हम अपने शब्दों को समाप्त करते हैं। आज के लिए इतना ही, अलविदा, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।